नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की ये नई वीडियो dead LED LED TV की है, जो कि 24 इंच की है। इसको हम लोग Repair करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को प्रेस कर दें। दूसरी बात आपको मैं, मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप टेक्नीशियन हैं तभी ये ट्रिक अपनाएं, अन्यथा आप टेक्नीशियन को ही दिखा के इसको सही करें। दोस्तों, मैं आपको यहाँ मेन लीड पे चेक करके दिखा दे रहा हूँ। टू ट्वेंटी टू दो सौ तीस दो सौ पैंतीस के आसपास की सप्लाई यहाँ पे हमें मिल रही है। तो इस टीवी में प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कोई इंडिकेशन नहीं हो रहा है, यानी जो रेड इंडिकेटर हमारा होता है वो नहीं जल रहा है, लेकिन हमें सप्लाई यहाँ पे इनपुट दो सौ बीस तीस जो भी हमारी इनपुट आ रही है वो हमें यहाँ पे पहुँच रही है। अब हम डीसी मोड पे करके आपको चेक करा देते हैं। जो हमारा ये मेन फिल्टर कैपेसिटर है वहाँ पे हमें सप्लाई चेक कर लेनी है। अगर आ रही है तो इसका मतलब ओके। तो दोस्तों यहाँ पे सप्लाई आ रही है, अगर नहीं आ रही तो इसके पहले का हम लोग सेक्शन देखेंगे, फ्यूज वगैरह देखते हैं। तो ये सप्लाई हमें यहाँ पे मिल रही है। उसके बाद इसमें ड्राइव के लिए आईसी होती है और मॉसफेट लगे होते हैं, उन सब सारी चीज़ों को देखना होता है। तो यहाँ पे सप्लाई मैं आपको एक दोबारा चेक करके दिखाई दिया, यहाँ पे सप्लाई मिल रही है। अब हमें करना क्या है दोस्तों, हमें इसको पहले ध्यानपूर्वक देखना है, कोई सामान कोई कंपोनेंट यहाँ पे जला तो नहीं दिख रहा है। तो इस तरीके से हमने इसको यहाँ पे चेक करा, कोई कंपोनेंट यहाँ पे जला दिखाई नहीं दे रहा है और कैपेसिटर भी हमारा यहाँ पे ठीक तरीके से ओके है। तो इन सबको ओके होने के बाद हम क्या करेंगे, इनका आउटपुट का भी सप्लाई चेक कर लेते हैं कि आउटपुट पे हमें वोल्टेज मिल रही है कि नहीं मिल रही है। और आउटपुट की तरफ का भी हम चेक कर लेते हैं कंपोनेंट सबसे पहले कि कोई अगर डायोड या कोई मॉसफेट शॉर्ट होगा तब भी सप्लाई नहीं बनेगी, सेट डेड होगा। तो यहाँ पे हम चेक करके देखते हैं, ये डायोड लगा हुआ है और ये हमें शॉर्ट दिखाई दे रहा है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ये हमारा डायोड ही शॉर्ट हो। यहाँ पे हमें मीटर से तो चेक करने पे आ रहा है, तो इसको जब तक निकाल के आप क्लियर नहीं करेंगे तब तक आपको फॉल्ट कंफर्म नहीं होगी। निकाल के क्लियर करते हैं, अगर ख़राब होगा तो बदल देते हैं। उसके बाद एक कंपोनेंट आगे हम चेक कर लेते हैं, ये बैकलाइट ड्राइवर के लिए मॉसफेट है, इसको भी चेक कर लेते हैं। इसकी भी एक साइड से शॉर्ट दिखा रहा है, ये देख सकते हैं आप। तो अब हम क्या करते हैं, मेन कनेक्टर, जो मेन कनेक्टर 12 वोल्ट का है यहाँ पे, ये भी शॉर्ट ही दिखा रहा है, यानी हमें शार्टिंग कहीं जगह कहीं जगह से दिख रही है। डायोड भी शॉर्ट होगा या और कहीं कंपोनेंट शॉर्ट होंगे तो वो आपको शार्टिंग दिखाएगा। अब हमें ढूंढना है कि ये जो शार्टिंग है ये कहाँ से है।
और उसके लिए हमें यहाँ पे रेगुलेटर आईसीज होते हैं, नी डायोड हो गया आपका, मॉसफेट हो गया, इन सभी को हमें चेक करना होता है। तो हम बारी बारी से चेक करेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम अपने हाइटर से सबसे फर्स्ट टाइम डायोड ही निकालेंगे, क्योंकि हो सकता है ये डायोड हमारा ख़राब हो। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने हाइटर के उससे निकाल लिया है। अब यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं तब भी शार्टिंग आ रही है, इसका मतलब हमारा डायोड सही है। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, बैकलाइट ड्राइवर का मॉसफेट जो है इसको भी हटा के देखते हैं। बैकलाइट ड्राइवर का मॉसफेट इसको हम हाइटर से निकाल लेते हैं। बड़े-बड़े कंपोनेंट सबसे पहले आपको निकाल लेने चाहिए, जिससे आपको लगाने में आसानी रहती है और सेट में प्रिंटे वगैरह उखड़ने का चांसेस कम होता है। तो मैंने ये मॉसफेट भी यहाँ से निकाल लिया है। अब उसके बाद हम फिर शार्टिंग चेक करेंगे। अगर हमारी शार्टिंग सही हो जाती है तो जो पार्ट्स हमारा ख़राब है उसको लगा देंगे, लेकिन यहाँ पे हमें अभी भी फुल शार्ट दिखाई दे रहा है। तो जब भी आपको शार्टिंग मिले तो आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक पार्ट आपको ओपन करके देखने होते हैं, क्योंकि कोई आइटम आपको यहाँ पे बर्न दिखाई नहीं दे रहा है। दोस्तों ये रेगुलेटर आईसी है, ये 12 वोल्ट से 5 वोल्ट के लिए रेगुलेटर आईसी लगी है। यहाँ भी हमें शार्टिंग मिल रही है। जो भी आईसीज लगी होती है उनके पास कैपेसिटर लगे होते हैं। हमें कैपेसिटर पे चेक करने से नेगेटिव पॉजिटिव हमें पता लग जाती है कि आईसी शार्ट है कि नहीं शार्ट है। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, इसको हम देखते हैं। आईसी के पास जो कैपेसिटर लगे हैं बड़े-बड़े, थोड़े से बड़े होते हैं, ये भी कभी-कभी शार्ट आ जाते हैं। तो हम इन कैपेसिटर को ओपन करेंगे और उसके बाद आईसी को ओपन करेंगे, फिर आगे हम ऐसे स्टेप बाय स्टेप चेक करते जाएंगे। तो आप पूरी वीडियो में बने रहेंगे तो आपको अच्छी तरीके से पता लगेगा। और दोस्तों आप लोग अक्सर कमेंट किया करते हैं कि Repair करने में कितना प्राइस लगेगा, कितना कास्ट लगेगा। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, ये जानकारी आपके टेक्नीशियन ही दे सकते हैं। मैं आपको सिर्फ फॉल्ट बता सकता हूं, और आपका कोई सुझाव और कोई शिकायत हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताया करें। तो आइए हम आपको अब कैपेसिटर मैंने निकाल दिया है और उसके बाद चेक करते हैं फिर से। तो दोस्तों यहाँ पे कैपेसिटर निकालते ही हमारी शार्टिंग गायब हो गई है। इसका मतलब कि हमारा ये कैपेसिटर शार्ट था, हमें थोड़ा आसानी से मिल गया है। ये देखिए आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, ये हमारा कैपेसिटर है और ये है शार्ट, पूरी तरीके से शार्ट है दोस्तों।
इस तरीके की फॉल्ट बहुत कम मिलती है, तो आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करने हैं। जो भी आपको फॉल्ट दिखाई दे उनको इस तरीके से आप चेक करके चेंज करें।
यहाँ पे आपको ये फुल शार्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों हमारा मल्टीमीटर का ब्रॉप टूटा हुआ है, मैंने यहाँ पे अलाइनर बांध रखा हुआ है, इसी वजह से थोड़ा डिस्टरबेंस हो रही है। अब आपको यहाँ पे मैं कनेक्टर पे दिखा दे रहा हूँ, बारह वोल्ट यहाँ पे बारह वोल्ट जो कनेक्टर होता है यहाँ पे कोई शार्टिंग अब नहीं है, यानी कि हमारा कैपेसिटर ही शार्ट था, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम थी, हर जगह हमें शार्टिंग दिखाई दे रही थी। तो दोस्तों फॉल्ट हमें मिल चुका है, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी कंपोनेंट हमने हटाए थे सब मैं लगा दूंगा यहाँ पे। जिस तरीके से रिमूव करे थे सिर्फ उसी तरीके से यहाँ पे जोड़ देते हैं। तो जोड़ देने के बाद हम सप्लाई देके इसको ऑन करेंगे और फिर उसके बाद चेक करेंगे। अगर हमें सप्लाई मिलती तो ठीक है, नहीं आगे की टेस्टिंग करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसको लगा दे रहा हूँ और उसके बाद मैं इसको सोल्डर कर दे रहा हूँ। सोल्डर करने से थोड़ा सोल्डर करके हीट कर दूंगा तो ये कंपोनेंट हमारा अच्छी आसानी से लग जाएगा। तो जितने भी कंपोनेंट हमने निकाले थे उसको मैं लगा दे रहा हूँ। दोस्तों अगर वीडियो में कुछ ना समझ में आए या फिर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें दे सकते हैं कमेंट करके, और कोई जानकारी चाहिए तो हमसे ले भी सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी करें, जिससे और हमारे भाइयों का फ़ायदा हो सके। तो यहाँ पे मैं सोल्डर कर दे रहा हूँ और मैं दोबारा बताना चाहता हूँ, अगर आप टेक्नीशियन हैं तभी ये सब इस्तेमाल करें, अन्यथा अपने लोकल टेक्नीशियन को ही दिखाएं, क्योंकि अगर आपको पूरी तरीके से जानकारी नहीं है तो आप इसको <clears throat> Repair करने की जगह ख़राब भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसको पहले सोल्डर वायर से सोल्डर कर दे रहा हूँ और उसके बाद सोल्डर करने के बाद इसको मैं थोड़ा हीट भी कर दूँगा। सोल्डर करने से हमें थोड़ा आसानी रहेगी, कंपोनेंट हिलता नहीं है और आसानी से जुड़ जाता है। तो इसको मैं लगा दे रहा हूँ और फिर सप्लाई देके आगे की टेस्टिंग करते हैं हम लोग। तो दोस्तों डेड बोर्ड अगर आपके पास आता है तो आप स्टेप बाय स्टेप चेक करते रहें, जैसा मैंने आपको पहले ही बता दिया है। यहाँ पे इसको मैं जोड़ दे रहा हूँ और जोड़ने के बाद इसको अच्छे तरीके से सोल्डर कर देता हूँ। एक बात और दोस्तों, आप लोगों के लिए काफ़ी दोस्त हमारे कमेंट करते हैं कि फेक वीडियो क्या होता है। दोस्तों मैं वीडियो बना रहा होता हूँ, उस बीच में मुझे वीडियो पॉज करके कुछ आइटम सोल्डर करने हो जाते हैं, तो यहाँ आप लोगों को ये फेक दिखाई देता है। और दूसरी बात, मेरा मल्टीमीटर जो है एच टी सी का है, इसमें मिली वोल्ट में रीडिंग हमेशा चलती रहती है तो इसकी वजह से भी आपको कभी-कभी ये डिस्टर्बेंस लगता है। लेकिन एच टी सी का एच टी सी का जो मल्टीमीटर है दोस्तों, इसमें रीडिंग कंटिन्यू चलती है। जब वो आप कनेक्ट कराएंगे तो आपको एक्चुअल रीडिंग मिलेगी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको कोई फेक वीडियो नहीं मिलती है। इसको मैं हीटअप कर दे रहा हूँ। अगर आपको आपके मन में कोई सवाल है, कोई प्रश्न है, आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। हमारी कोशिश ये रहती है कि आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेके आएँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इसको हीट कर दे रहा हूँ और ये अब आसानी से हीट करने के बाद ये जुड़ जाएगा। फिर हम लोग इसमें सप्लाई दे के देखते हैं। तो इसको मैंने यहाँ पे हीट करके जोड़ दिया है। अब मैं आपको मल्टीमीटर में आपको जैसा कि मैंने बताया था, देखिए हमारे यहाँ मल्टीमीटर में हरकतें हो रही हैं। तो ये दोस्तों मिली वोल्ट की रीडिंग है, इसको लेके आप परेशान मत हों। जब ये हमारा मल्टीमीटर का ब्रॉब सही तरीके से कनेक्ट हो जाता है तो ये एक्चुअल वोल्टेज ही बताता है, इसमें कोई फेक आपको नहीं दिखाई देगा। अगर आपके पास ये मीटर है तो आपको इसके बारे में पता होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको अब ग्राउंड पे ब्रॉब लगा ले रहा हूँ, सप्लाई मैंने दे दिया है। अब मैं आपको यहाँ पे चेक करके दिखा रहा हूँ, बारह वोल्ट की सप्लाई आ गई है। बारह वोल्ट का जो कनेक्टर है यहाँ पे भी सप्लाई आ गई थी। इसका मतलब यहीं पे हमें शार्टिंग थी और हमारे सारे कंपोनेंट सही हैं, Power supply हमारी ओके है। तो दोस्तों यहाँ पे बारह वोल्ट मैं आपको दोबारा चेक करके दिखा दे रहा हूँ, ग्राउंड और बारह पे लगा के ये बारह वोल्ट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो हमारा बोर्ड ओके हो चुका है दोस्तों। अब मैं इसको ऑन करके भी दिखा दे रहा हूँ। जैसा कि आपको वहाँ पे स्टैंड बाई की लाइट ब्लू हो गई है, दिखाई दे रहा है। और सेट को मैं दोस्तों यहाँ पे पलट के दिखाता हूँ। तो सेट हमारा पूरी तरीके से ओके है। यहाँ पे कैपेसिटर दोस्तों लगा देना चाहिए और जो कैपेसिटर हमने रिमूव करा है उसे सेट तो हमारा चल जाएगा, लेकिन हम किसी बोर्ड से अभी कैपेसिटर इसको निकाल के बाद में लगा देते हैं, क्योंकि जो भी कंपोनेंट लगे होते हैं उनका कोई ना कोई वर्क ज़रूर होता है। आप उन्हें हटा के चला तो सकते हैं, लेकिन उसकी लाइफ में हमें फ़र्क दिखाई दे जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने वीडियो भी कनेक्ट कर दिया और वीडियो हमारे यहाँ पे आ गई है। रिसीवर हमारा स्कैन नहीं था, इसको मैं ऑफ़ करके स्कैन कर ले रहा हूँ। उसके बाद मैं आगे की वीडियो आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे अच्छी तरीके से हमारी टीवी चल रही है। टीवी में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। सेट हमारा हंड्रेड परसेंट ओके हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो हमारी पसंद आए तो इसको प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो कैसी लगी। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल पर बने रहने के लिए। ऐसी ही नई नई वीडियो आपके लिए हम लाते रहेंगे।